हेलो माई डियो फ्रेंड वेलकम टे एड्यूगेशन पॉइंट ऑनलाइन सो फ्रेंड कैसे हैं आप लोग गए हो बहुत अच्छे होंगे सो मेरे प्यारे बच्चो आज हम लोग बात करने वाले आर्जी पीवी थर्ड समस्टर के सलेवस के बारे में और आज जो हमारा ब्रांच है बेटा वो आपका Electrical and Electronics Engineering है जिसे हम लोग प्यार से इ-X ब्रांच भी मेरा प्यारा बच्चा कहते हैं डबल-E का मैंने पहले अल्रीड बता दिया लिंक आपको डिस्रिप्शन में मिल जाएगा प्लेड का एक मैंने प्लेड बनाया जहां पर सारे ब्रांचेस का सलेवस मैंने बता दिया है तो डबल-E ब्रांच का और E-C-E ब होता है वह इंजिरिंग का मोस्ट इंपार्टेंस होता है क्योंकि यहां पर क्या करता है पूर्य जो भी basic subject होता है वह यहीं पर होता है मतलब पूरे इंजिरिंग का जो बेश होता है वह आपका 3rd और 4th semester होता है तो मैं आपसे यह बोलूँगा बेटा कि फिलाल आपको exam passing कर पढ़ना है अगर आप knowledge के लिए पढ़ोगे तो आगे आप बहुत अच्छा काम कर पाओगे प्लेश्ट हो पाओगे और अगर आप ये सोचों कि नहीं है सिर्फ मुझे exam pass करने के लिए पढ़ना है तब आप दिक्कत में रहोगे तो एक बात समझे लो इस बार थर्ड समस्टर में आप पूरा कूर्स पढ़ोगे और exam pass करने के लिए नहीं अपने knowledge को boost करने के लिए ठीक है बेटा चले तो यहाँ पर subject की बात की जाए तो पहले subject को आप काट दो energy and environmental engineering यह आप exam के 10 दिन पहले भी पढ़ोगे तो अच्छे marks ला सकते हो बाकी यह जो चार subject है आपके यह आपके main subject है बेटा तो इनको आप पढ़ना स्टार्ट कर दो पहला आपका signal and system है दूसरा आपका electrical measurement and instrument है network analysis और analog electronics इसके लिए आप क्या कर सकते हो gate academy आपका जो channel है उसे आप यहाँ पर follow कर सकते हो बेटा gate academy में लगबग सारे subject का आपको basics से मिल जाएगा और अगर आपको नहीं मिलता है तो आप YouTube में एक बार search कर लेना best YouTube channel for electrical engineering तो वहाँ पर आपको 2-3 channel के नाम और पता चल जाएगी बेटा लेकिन एक बार समझो college के भरोसे मत बैटे रहना आप आगे जाके फस जाओगे तो वह काम आपको नहीं करना है वह काम आपको यहाँ पर नहीं करना आप अच्छे से पढ़ो knowledge के लिए पढ़ो exam आप पास भी कर जाओगे और आगे आपको किसी भी तरह की कोई डिक्कत नहीं होगी इस बार mathematics 3 नहीं है आपका वो next semester में होग आगा तो जो बच्छा syllabus के लिए है वो वीडियो को पास करके क्या करो syllabus note करना चाहते हो तो note कर लो ठीक है चलिए आपका देख लिए signal and system का हो गया है ना आप note करना चाहो तो वीडियो को पास करके note कर सकते हो और यह आपका हो गया electrical measurement and instrumentation का यहां भी अगर चाहो तो आप वी analog electronics का number है तो कभी भी कोई confusion हो तो आप मुझे call लगाने से बिल्कुल मजी जखना अगर मैं call नहीं उठाता हो कि मोबाइल मेरा हमेशा silent पर रहता है तो मैं callback आपको जरूर करूंगा ठीक है बिटा तो आप घर जाईए एक सबता enjoy कीजिए उसके बाद आके पढ़ी अच्छे से ठीक है चले तब तक अपने और अपनों का खूब ख्याल रखिए टेक केप बाई बाई टाटा